Hello students, how are you? I hope you all are fine. Today, we are discuss about our grammar topic. Standard, fifth subject, Gujarati grammar topic, संग्न्या अने तैना प्रकार. आजे आपने Gujarati भरसामा व्याक्रण बनी सुख. तो आपने ठाए के व्याक्रण एटले के सु, तो व्याक्रण एटले के grammar. जेम, तमें English सिखता पहला, Alphabet सिख्या, Hindi विशय सिखता पहला, तमें वर्ण माला सिख्या. बराबनने, औने Gujarati विशय सिखता पहला, सु सिख्या तमें? राइ, गुजराती विशय सिख्या पहला, तमें कक्को औने बाडाक सरी सिख्या. बराबनने, तो आँ सिख्याती सु थाई छे? राइ, आ सिख्याती, आपने कोई पन विशय मां, ए पची इंगलीज होई, हिंदी होई, के पची गुजराती विशय होई, तेने इजी रीते वाची औने लखी सक्ये छे, बराबनने, औने तमें पन, हवे बद्धिर लेंग्वेज मां, इजी थी, वाची औने लखी सको छो, बराबनने, तो मुडाक्सोनों औने आलफाबेट्थी, तमें कोई पन विशय मां, वाचवानों औने लखवानों रस्तोतों बनावी दिदो, पन, कोई पन भसाने समझवा, औने ते भसानू सारू नोलेज मेडवां मांटे, व्याकरण खुबत जरूरी छे, तो तमें आ व व्याकरण विभग ने द्यांती समझ्जो, व्याकरण विभग मां आजे आपने संग्न्या अने तेना प्रकारोवी से वाद करी सु, विद्यार्थी मित्रों अहियां हुँ तमने अमुग चित्र बतावी, जेंके नीलम तेनू गुरू कारिय करे छे, आ हाथी छे, स्त्री अने पूरूस प्रणाम करे छे, आ लाकडानी खुरूसी छे, अहिं चित्र मां व्यक्ती, प्राणी, क्रिया अने पदर्ण उल्ले करेलो छे, जेने दर्शावामाटे संग्ण्यानो उप्योग थाय छे, विद्यार्थियो संग्ण्या एतले के ना, तो च्यालो आपने पहला संग्ण्यानी व्याख्या समझे, जे व्याक्यामाँ जे सब्दा थी व्यक्ती, प्राणी, पदार्थ, क्रिया, गौन के बाव और्खाई तेने संग्ण्या केवामा आवे छे, अंग्रेजी व्याक्रण मां तमें नाउन भणी चुक्या अहजो तेना जेम गुजराती भासा मां नाउनने संग्निया तरीके उडखवामां आवे छे गुजराती भासा मां मुख्यतवे 5 संग्निया ओ छे व्यक्ति वाचक संग्निया एलेके प्रपर नाओ सेकेंड जाती वाचक संगन्या एले के कौमन नाओ त्रीजी समु वाचक संगन्या एले के कलेक्टिव नाओ चोथी भाव वाचक संगन्या एले एफ्टरेक्ट नाओ और पाचमी द्रव्य माचक संगन्या एले के मटिरियल नाओ स्टुड़न्ट, here we will discuss our first two नाओ first व्यक्ति वाचक संगन्या एले के प्रपर नाओ अने second जाती वाचक संगन्या एले के कौमन नाओ So let's discuss first व्यक्ति वाचक संगन्या अहीं आपने अमुक वाक्य जोईसू एत अमारे ध्यान्थी जोवाना छे गुजरात भरत नू एक राज्य छे सचीन भरत नो सर्व श्रेष्ट क्रिकेटर छे गंगा भरत नी सौथी लांबी नदी छे विद्यर थियो तमें यह ध्यान्थी जोई असे तो जे संगन्या चकस व्यक्ति तथा स्थर्णेद लागू पड़े तेने व्यक्ति वाचक संगन्या कहे छे जे सब्द चकस व्यक्ति के स्तान के स्थर्णोज उल्लेक करेल होई तेने व्यक्ति वाचक संगन्या कहे छे स्थूडन्स अहाई आपणे ए समझू जोई ए कि जारे कोई पन व्यक्ति ना नाम, स्तोर, गाम, सहेर, नदी, पर्वत, देस वगेरे ना नाम नो उल्लेक थएलो होई त्यारे आपणे त्याने व्यक्ति वाचक संग्न्या एले के प्रोपर नाउन कहे छे होवे सेकेंड संग्न्या छे जाति वाचक संग्न्या कौ मन्ना अहीं पणू तमने अमुक चित्र बतावी ये तमारे द्यान्थी जोवाना छे नीलम हस्यर छोकरी छे बाड़को साडामा जाई छे आ फूल खुब सुन्दर छे अहीं त्रणेव चित्रों मा आपने जोयू के प्रथम चित्रों मा छोक्री बीजामा बाड़को तथा तीजा चित्रों मा फूलनी वाद छे अहीं आपने ए समझे के जे संग्निया कोई चोकस आखी जाती ने लागू पड़ती होई त्यारे त्याने जाती वाचक संग्निया कहे छे अहीं द्यानमा राखवानू के जारे कोईपन सब्द आखी जाती ने दर्सावतु होई एतले के आपने अहिया एक वात्क्य जोयू के आ फूल खूब सुन्दर छे बराबर तो फूल सब्द छे ए जाती वाचक संग्निया छे केम के दरो जुदा जुदा फूल होय जेम के गुलाब, मोगरो, कमर वगेरे पर बद्धा ने आपने एक शब्दमा केवू होय, तो आपने फूल सब्दनो उप्यो करी सु एतले फूल, ए आखी फूल जाती नो निद्देश करे छे तेथी तेने जाती वाचक संग्निया कहे छे तो जे संग्निया आखी जाती ने लागू पड़े तेमना दरेक ने लागू पड़े तेने जाती वाचक संग्निया कहे छे Now, student, we will understand both nouns, proper noun and common noun with example वाक्यों मां क्यारेक एक अथवा एक करता वधारे पन संग्निया वो रहेली होई छे So, let's understand it अहीं, आपड़े अमुक वाक्यों नो अब्यास करी सू बरत भाई सिख्सक छे तो बरत एक कोई व्यक्तिनू नाम छे तेथी व्यक्ति वाचक संग्निया जारे सिख्सक तो सिख्सक गणा बदा होई, जुदा जुदा विशोयों ना होई तो सिख्सक एक जाती नू निर्देश करे छे तेथी सिख्सक एक जाती वाचक संग्निया छे हुँ बोर्षत सहर मां रहुचू तो बोर्षत एक सहर नू नाम छे तेथी व्यक्ति वाचक संग्निया जारे सहर तो सहर गणा बदा होई, जुदा जुदा राज्यों मां होई, जुदा जुदा देशों मां पन होई तो सहर एक जाती वाचक संग्निया छे सी जंगल मां रहे छे तो सी एक प्राणी नू नाम छे जेथी सी एक व्यक्ति वाचक संग्निया छे जारे जंगल, तो जंगल गणा बदा होई सके जुदा जुदा देशों मां होई सके तो जंगल ए जाती वाचक संग्निया छे मरू नाम मनोज छे तो मनोज ए कोई व्यक्तिनू नाम छे तेथी मनोज ए व्यक्ति वाचक संग्निया छे दवल पुस्तक माचे छे तो दवल पन कोई व्यक्तिनू नाम छे तेथी दवल ए व्यक्ति वाचक संग्निया छे जारे पुस्तक तो पुस्तक गणा बदा होई सके जुदा जुदा विशोयोना होई सके तेथी पुस्तक ए जाति वाचक संग्निया छे Student, today we have two nouns Discuss about two nouns I hope you have understand it well If you have still any confusion Please watch this video again Thank you, have a great day Jaiheen